परदान मंत्री नरेंदर मोधी ही देश दे अगले परदान मंत्री होंगे। परदान मंत्री नरेंदर मोधी होंगे। परदान मंत्री परकास सिंग बादल नू खास तोरते याद कार दे होंगे। परदान मंत्री नरेंदर मोधी दे आले द्वाले अमित शा राजनात सेंग जान जेपी नडडा नहीं। बलके चंदरबाबु नाइडू अते नितीश कुमार बैठे होई सन। शुरू में शायदे एसेंबल हुआ होगा। लेकिन आज मैं कह सकता हूँ कि भारत के राजनीति व्यवस्था में एक और्गेनिक अलाइंस है। और ये मुल्य श्रदेय टल्वेहरी वाजपाई, श्री पकास सिंग जी बादल, श्री बारताब ठाकरे, श्री जॉर्ज फनाडीच, श्री श्रद्यादव, अंगिनत नाम में कह सकता हूँ। इन लोगों ने जिस बीश को बोया था, वो आज भारत की जनता ने विश्वास का स्विंचन करकर के इस बीश को बट बुख्ष बना दिया। इन या सीटा ने मिलिया, जिन या बीजेपी नो इस वार मिल गईया ने। पिश्रियां दो वारियां तो एद की बीजेपी नो किते काट सीटा मिलिया ने, बाउमत भी नी मिलिया। फिर भी नरेंदर मोदी ने एदर सौंधी कोशिश कीती कि उना नू कॉंग्रस तो वाज सीटा मिलिया। कॉंग्रस केंदे एस वार वी सौ तक नी पहुंच सकी, मैं केंदे दस साल तो डिबेट नो मिस कर रहा सी, उमीद है एस वार विरूदी तेरह साल लवेगी। दिली सरकार विच मंतरी गोपाल राइवलों दिली विच कॉंग्रस तो वाखों के चोन लड़न दे एलांते चुटकी लेंदे आमोदी ने एवी किहा कि इनादा सच्वी सामने आ गया है यानिके इंडिया गठ जोडते निशाना साध्या। और क्या रहा फोटोगाप के लिए तो उन्हों ने एलाइज गोशित कर दिया है लेकिन कितने ही राज्यों में वो आपस में लड़ते रहे हैं चुनावी जंग में एक दूसरे की पीड़ में चुरा भॉंपते रहे हैं कभी उन्होंने कहा कि यह तो हमारा वैटारिक अलें हैं वह विचाव लेवल पर ठीक है बागी नीचे तो हमारा अपना हम तयार करेंगे और अब फिर वह तो सीट के आदार पर एलाइंस करेंगे टोटल नभी करें यह भी खेल खेला और अभी तो चुनाव कुनाव शुरू कर दिया कि यह तो हमारा एलाइंस लोग सभा के अब देख लेना चार जुन के बाद विख्राव शुरू हो जाएगा पीम ओदी ने खास तोरती राहुल गांती ते निशाना लौने के हागे एना ने लोकानों गुमरा करके एक लख देंदा वादा कीता ते हुन पर्चियां फड़के लोक कॉंग्रस ते दफ्तर ते बाह देंगे दो दिन से मैं देख रहा हूं कि कॉंग्रेस के दफ्तरों पर लोक कतार लगा के खड़े हैं कि पर्ची हैं एक लाग रुपिया कोहां है लाओ भाई मांग रहे हैं लोग यानि आपने जनता जनादन के आखों में कैसा है उनको भ्रमित किया कैसी आख भूल जोग परदान मंत्री मोधी ने कहा कि टीवी ते लगातार चाल रहा है कि ए ए मंत्री ए जड़े लीडर ने हूं मंत्री बंडी रेच दे विचने पर केंदे जिन्या खबरांच कोई सचाई नहीं है कि एमपीस नूँ पीम एमपीस नूँना ने एक सुनेहा वी दिता अलर्ट वी दिता के तो अनु मंत्री बंडी फेक कॉल भी आ सकती है अलर्ट रहो जांच कार ले पहला यानि के जड़ियां खबरां चाल रही हैं ने के नितीश कुमार ने ने मंत्रा ले मंगे ने कि जितने फोन किया है वो सचमुच में ऑथोरिटी है अधरबाइस कोई भी आपको नाम हो गया है सुवे परिवार को बुला दीजिए शपस हमारों में आना है हो गया तो ऐसी गब बाजी करने वाली एक बहुत बड़ी फोज रहती है कुछ लोग आदतन करते रहते हैं कु मुख मंत्री मौझूद सन बीजेपी परदान जेपी नड़ा ने सुवागती पाशन देता उस तो बाद रख्या मंत्री राजनाथ सिंग ने परदान मंत्री दे ओदे ली नरेंदर मोधी देना अधा परस्ताव रख्या आमित शा ने इस ता समर्थन कीता ते नितन गड़ परस्ताव नों मंजूरी दे देती पीम ओदे ली नरेंदर मोधी दे नामदा परस्ताव देंदे हुए राजनाथ सिंग ने किया कैसी सारे खुश किसमत आके लगातार तीजी वरी साठी सरकार बढ़न जा रही है लंबे समय बाद कोई लीडर लगातार तीजी वरी पारद पीम मोधी दे समर्थन दे वेचोना ने आपो अपने तरीके नाल शब्दावली दी वर्तों कीती नाइड़ू ने वे मोधी शादी तारीफ कीती इस तो बाद नितीश कुमार दी वारी आई ता उना ने कहा कि मोधी जी नौ तरीक नू सौ चुकन जारे ने मैं ता कहना कि पूरा समर्थन कर दे हां और आप जान लिजे कि कुछ लोग हमनों को तो अब लगता है कि अगली बार जो आप आईएगा न तो इस वार हम देखे है कि कुछ इधर उधर कुछ जीत गया है अगली बार सब हारेगा हमको पूरा भरोका है यह सब बिना मतलब का बात बोल बो है देश की कोई सेवा नहीं किये लेकिन आपने इतनी सेवा किये है और उसके बाद इस तरह से हुआ है तब इस वार फिर जो मौका मिला है तब इस मौका के बाद आगे अब उन लोगों के लिए कोई गुण जाइस नहीं रहेगा वो सब अतम है अब यहार